असलाम अलेकम आज हम आपको बिबी जान के दस्तरखान से मज़ेदार चट पटी चना चाड बनाना सिखाएंगे रमजान में हर घर में ये रोज बनती है चना चाड आज आपको मैं डिफरेंट किसम की चना चाड बनाना सिखाऊंगी मैंने जो चीजें ली हैं वो ये हैं दो कप हमने बॉइल चने लिए हैं जिनको हमने बॉइल करके नरम करके रख लिए और बिल्कुल सॉफ्ट आपने इनको करना है ताके यह अच्छी दरा गले में हूँ और इनका पानी आपने बिल्कुल इनके अंदर सोख करने ना है हमें 2 बड़े साइस चाट मज़ए की लगती अच्छी लगती और अच्छी में चाट लिया से दो बारीक बारीक काट लियां। मोटा मोटा इनको नहीं पाटना, एक हमने हाफ कप हरा धन्या बारी काटा है, एक बड़ा टिमाटर हमने काटा है, इसके बीज निकाल दी है, हमने एक मग ठेटावा अच्छी दरा से हमें दही चाहिए होगा वो लिया है, पापड़ी ली है, मेरे पास पटिया समोसों की बच नमक लिया है, क्योंके, हमने च Aunूमें भी थी स्पून नमक याला था, 2 हरी मिर्चे हमने बड़ी काटा, इमली की चैटनी बनाएँगे बड़ी स्पेशल की की इसके लिए हमें आदा पाव हमने इमली ली है, जिसमे 2 कप गरम पानि डाल के इसको, हमने बिगो दिया था, हाफ कप हमें गुड़ चाहिए होगा अगर आपके पास गुड़ ना हो तो आप हाफ कप चीनी भी डाल सकते हैं लेकि इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है गुड़ को हमने जरा पीस लिया है हाफ तीस्पून हमें काला नमक चाहिए होगा हाफ तीस्पून पुटीवी लाल मिर्च, हाफ तीस्पून नमक, तीस्पून लाल मिर्च, तीस्पून गरम मसाला पॉर्डर अब हम एक पैन में इमली डालेंगे और इसके साथ यह सारे मसाले डाल के चत्मी बनाएंगे अब इसमे हमने ये सारे जो है वह डालने ये बड़ी मज़ेदार हमारी तियार हो जाएगी इसको हमने से 5 मिन तक करनें इसके अंदर हमने ये गोर्भी डालना है इसको हमने टीस लिया था इसमें चम्मच हिलाते रहेंगे और इसको हमने 5-6 मिर तक पकाना है और इसको हमने चन्नी में चान के गाड़ा सा इसका पल्क त्यार हो जाएगा वो हमने निकाल लेना है तक पांच मिर तक अपनी इमली की चटनी को पकाया है और ये जबरदस इसमें खुश्बू आ रही है अब हम इसको एक चन्नी में चान लेंगे और फे ठंडा करके इस्तमाल करेंगे आप इसमें डालके इसको चान लें इसी चन्नी में ये आप चटनी बनाके फ्रीज में भी रख सकते हैं और जब भी आपको जुरुरत पड़े आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं बर्गर् तो आपको पास एक त्यार चटनी प्रिज में होगी आप जल्दी से इसको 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 देखिए अच्छी तरह ऐसे मैश करें यह आपकर गाड़ा सा पल्प त्यार हो जाएगा अब हमने एक बाउल में दो कप चने डाले हैं इसमें हम बाकी चीजें शामिल करेंगे आदे आलू डालेंगे हर चीज हमने आदी अधी डालनी है बाकी हमने इसको डेक्रेट करने के लिए थोड़ा सा रखना है तिमाटर प्यास हरा धनिया हरी मिर्चें चाट मसाला हाफ टी स्पून नमक अब हमने जो इमली का पानी बनाया था चत्पनी बनाई है यह देखें कितनी गाड़ी हो चुकी है इसको अब हम इसमें जितना दिल चाहे जितना आपको पसांद हो खटा उतना आप इसमें एड़ कर सकते हैं हम इसको हाफ डालेंगे और बाद में जिसको ज्यादा जूरत हो वो अपनी प्लेट में और भी शामिल कर सकता है थोड़ा सा हमने इसके ओपर फ्रेश पोदीना ये भी डालना है और लेमन जूस ये मैंने शुरू में नहीं बताया था ये बहुत अच्छा फ्लेवर देता है एक हमने लेमन जूस को काटके इसके ओपर डाला है अब हमने इन चीजों को अच्छी तना से मिक्स कर लेना है ये देखें क्या जबरदस चैट पटी हमारी चना चाट त्यार हो रही है अब इसको अच्छी तना से मिक्स करने के बाद अब हमने इसको डेकुरेट करना है इसके पापड़ी आप डालेंगे आपका जितना दिल करें जो चीज ज्यादा अच्छी लगे आप इसके उपर डाल सकते हैं जबरदासी हमारी चना चाट त्यार हो रही है रमजान में यह बहुत अच्छी लगती है रोज बनती है लोगों फिरों में अब इसके ओपर जो फिटावा हमने देही था गाड़ा सा उसको हमने उपर डालना है यह देखें यह पोदीने की जो चटनी है अब इसको डालें जिस चीज़ का आपको टेस्ट ज्यादा अच्छा लगे वो आप उसमें ज्यादा एड़ कर सकते हैं मेठी चटनी मिर्चे कई दफा बच्छों को इतनी हरी मिर्चे नहीं खा सकते तो आप इसको एक साइट पर रख लेते हैं जिसको जितना दिल करें वो डाल के खाए अब हमारी यह मज़ेदार चनार चाठ त्यार हो गई है अब हम सबस्कों सर्फ करेंगे नहीं चट पटी मज़ेदार चनार चाठ त्यार हो चुकी है यह आप जरूर घर पे ट्राइ करें इस डिश का कमेंट्स में फीड़ बैक देना ना भूलिएगा और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा शुक्रिया